Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sadaf crispy cooking zone में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी बंगाली fish curry, जो कुछ टिप एंड ट्रिक से मैं बताऊंगी, तो जिसके लिए आपको वीडियो पूरा लास्ट तक देखना पड़ेगा और प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। मैं बीच-बीच में टिप बताऊंगी, तो स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने दो तरह की मस्टर्ड सीड्स ली हुई है, मैंने येलो और ब्लैक दोनों तरह की ली हुई है। और आप इसे धुल लीजिए, बहुत अच्छे से वॉश कर लीजिए। ये सिर्फ एक स्पून है और वॉश कर लीजिए। ये भी एक टिप है, आप दोनों मस्टर्ड सीड लीजिएगा, एक नहीं लीजिएगा। मैं दोनों हमेशा लेती हूँ और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। लहसुन पूरा एक खड़ा जो था मैंने वो इसमें ले लिया है। दो सूखे मिर्ची ले लिए हैं। सारी चीज़ों को मैंने वॉश किया है और मैंने हैंड भी वॉश किया है। मैंने आपके सामने दिखाया है धोते हुए ज़ीरा और काली मिर्च। ज़ीरा पंद्रह से सोलह दाने हैं, काली मिर्च हाफ चम्मच है। मैंने इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे भी एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लीजिए। जब पेस्ट बन जाए तो इसे ट्रांसफ़र कर लीजिए एक खाली बोल में, खाली एंड क्लीन बोल में। जो मिक्सर जार में पानी है वो भी मसाले हैं, पानी डालकर वो भी इसमें ऐड कर दीजिए। अब मैंने फ़िश हाफ़ के जी लिया है, उसमें सॉल्ट टू टेस्ट और मैंने जो मस्टर्ड पेस्ट बनाया था वो हाफ़ चम्मच ऐड कर दूंगी। ऐड करके बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मैरिनेट के लिए एक घंटे के लिए रख दूँगी। टाइम नहीं है तो तुरंत दस मिनट में ही आप फ्राई कर लीजिए। और एक के जी में एक चम्मच, हाफ़ के जी में हाफ़ चम्मच तेल गरम कर रही हूँ मैं एक पतीले में, फ्राई के लिए भी और मसाले वाली बनाने के लिए भी। तो मैं दोनों तेल एक साथ ऐड कर लेती हूँ। जब तक तेल गरम हो रहा मैं मसाला बना लेती हूँ। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्चा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर मैं मस्टर्ड पेस्ट में मिला लूँगी। और ये मसाला रेडी हो चुका है और तेल भी गर्म हो चुके हैं। अब मैं ऑयल में ये मैरिनेटेड फ़िश ऐड करूँगी और इसे फ्राई करूँगी। फ्राई करने में इसे छेड़ना नहीं है, ड्रॉप कर कर एक दो मिनट भूल जाइए। दो मिनट बाद इसे फ्लिप करना है। ये देखिए डेढ़ से दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे पलटूंगी बहुत केयरफुली ताकि ये टूटे ना, क्योंकि बहुत सॉफ्ट हो जाती हैं फ़िश। जब आप मैरिनेट करोगे उसमें सॉल्ट ऐड करोगे, क्योंकि सॉल्ट नहीं ऐड करूँगी तो उसमें अच्छा सा फ्लेवर सॉल्टी नहीं आएगा। फिर अब आती है बहुत ख़तरनाक काम की, ये देखिए हेड, फ़िश का हेड डालना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, मुझे बहुत डर लगता है, मजाक हो गया। अब मैंने इसका हेड डाला, इसे भी सेम जैसे फ़िश को किया था फ्राई वैसे हेड को भी फ्राई कर लूँगी। अभी तेल बहुत अच्छे से गर्म भी है, मैं इसमें फेनुग्रीक सीड यानी मेथी दाना हाफ़ चम्मच डालूँगी। जब इसका कलर अच्छा सा ब्राउन हो जाएगा, डार्किश ब्राउन, तब फ्लेम अभी मीडियम होगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये जो मैंने मसाले पीसे थे, सरसों वाले बनाए थे, वो सारे मसाले मैं हाफ़ के जी चिकन fish के लिए मैंने बनाए थे। आपको एक के जी चाहिए तो मसाले को डबल कर लीजिएगा और इसे बहुत ही अच्छे से भूनिएगा, यानी मिक्स कीजिएगा, रोस्ट कीजिएगा। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर दीजिए, क्योंकि सॉल्ट जो है वो मैंने फ़िश फ्राई में भी ऐड किया है। अब इसे 10 मिनट के लिए एकदम हल्की आंच पे पकने के लिए रख दीजिए, भुनने के लिए। ये देखिए 10 मिनट के बाद मैंने फिर से खोला, फ्लेम को मैंने हाई कर लिया है और ये देखिए दो से तीन मिनट फिर इसे तेज़ फ्लेम पे भूनना है ताकि इसकी जो रो स्मेल होती है वो निकल जाए और ऑयल भी सेपरेट हो चुके हैं। ये देखिए मसाला जो है वो रेडी हो चुका है। अब बारी आती है आलू की। मैंने दो से तीन पोटैटो लिए थे, धुल के इसे कट कर लिया था और कॉलीफ्लावर को ही बहुत अच्छे से देख कर वॉश करके बॉयल करके मैंने इसमें ऐड किया है। अब मैं इसे मिक्स करूँगी। बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए, सारी गोभी में मसालों को कोट कर लीजिए। अब एक कप पानी डालिए। पानी डालने के बाद मैंने दो मीडियम साइज़ के रेड रेड टमाटर ऐड किए हैं और इसे, इसकी बीज जो है वो निकाल दिया था, वॉश करके मैंने ऐड किया है। और पांच हरी मिर्च मैंने ऐसे ही डाल दिया है इसमें बीज से बस एक कट लगाकर। और इसे मिक्स करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स कीजिए। वाटर मैंने डेढ़ कप के इतना डाला है। अब आलू को पूरा कुक होने तक पकाइए। अब इसे कवर कर दीजिए आठ मिनट के लिए हल्की आंच पर और आठ मिनट बाद इसे खोलिए और थोड़ा सा इसमें ये जो धनिया सॉरी सोआ पत्ती होती है, इसे डल भी बोलते हैं, वो ऐड कर दीजिए। मैंने उसे ऐड कर दिया है, आप जितना चाहो उतना ऐड कर दो। अभी मैं ऐड कर दिया है हाफ, और हाफ जब मैं फ़िश डालूँगी तब ऐड करूँगी। फिर से इसे कवर करके दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फिर से आप इसे पकाइए। तीन मिनट बाद देखिए मैंने फिर से ढक्कन खोला, फ्लेम जो है वो मीडियम है। आलू कुक हो चुके हैं, कॉलीफ्लावर भी कुक हो चुकी हैं और अब मैं फ्राई की हुई फ़िश डालूँगी। अब ये जो मैं पकाऊँगी ये सिर्फ Tomato और फ़िश के लिए है, सिर्फ ज़्यादा टाइम नहीं, सिर्फ एक मिनट के लिए, ताकि Tomato fish के अंदर चली जाए अच्छे से पक पक कर उसका फ्लेवर जो होता है। फिर गैस एक मिनट बाद बंद कर दीजिएगा। ये देखिए बनकर फ़िश रेडी हो चुकी है। अब इसे मैं सर्व करने जा रही हूँ। सर्व करने का टाइम आ गया है। इसे आप सादे राइस से नॉर्मल चावल हो उसे आप खाइए और नॉर्मल रोटी से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैंने बनाया था, मेरे घर में सबको बहुत पसंद आया था। आपको अगर पसंद आता है तो प्लीज़ देखने में तो मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मैं आपसे फिर से मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। जब तक के लिए bye bye and thank you friend.